नमस्ते फ्रेंड्स आप सब कैसे हैं आशा करती हूँ आपको बहुत अच्छी होंगे और मैं अभी अच्छी हूँ फ्रेंड्स चेयर वीडियो है मगल बार का और डेट थी तेज अपरेल और अभी सुबह के बजए थे पौने पांच और में उड़ गए थी उठने के बाद जो ब्रश वगेरा और जो डेली का रूटीन होता है सिफ प्री हो गई थी जाड़ू वगेरा मैंने बाहर लगा लिया था फिर उसके बाद मैं आ ग सबजी मुने रात नहीं काट ली थी जब मुझे थोया सा भी टाइम मिलता है कि मेरे जो काम होते हैं तो मैं उनको भी ट्रीटर मैनेज करती रहती हूं तो क्या भी व्यस्ता जादा होती है तो इस वज़े से इसलिए समय नहीं मिल पाता है और हमारे परिबार के परती जो हम सबसर की चाहए मनें बाद से पहले मैं चाय बनने के लिए मैं लेख दी थी चाए पीने से भॉग अच्छा लगने लगता है और तो इसी एनरजी जैसी महसूफ होने लगती है तो चाय मने बनने रग दी थी चाय जब्तक पत रही थी तब थक तक मैंने सब्जी काट जी थी सिम्लाोग मुझे मैं रात को काती थी आलू मैं सुबह ही काती थी। तडहाई में पर गल्ब करते जाते हैं तो सब्सके क्यों के अच्छ को बच्छों भी खाने अच्छा लगता है। पुर इसके बाद में इतनी ही वेजिटेवल हो गई थी और इसके बाद बापस ते तरह मेरे तेरी गर्म होने के लिए रखा था और तेरी गर्म जैसे ही हो गया था तो इसमें मैंने डाला था दालचीनी पेज़ करता है और जैसे ही डालचीनी पेज़ करता भून गया थे तो उसके बाद लेसमें जीरे भी डाल देंगी जीरे भी डाल देंगी और इसके बाद फिर वारिक पता हुआ लेसम भी न डाल देंगी तो बारी चीज़ों तो अच्छे से भूर लेंगे और इस तरह की सब्जिया खाने में भी टेश्टी लगती हैं और ट्राइप कर लेते हैं तो फिर पकने में भी टाइम नहीं लगता जंदी ही सब्जियां भी पक जाती हैं और सब्जिय मैं डाली थी कि बाद मैंने से नमख तर टाला था के मैंने टाला थे नमक दालने की बाद धिर मैं डालंगी ब्राइ मसाले में लग पाउडर, घनिय पाउडर, लाल मिट स्काउडर हीए व्स इतने ही मसाले मेने मंक्स में डाले हुए है। से साथ ममसाले मेने मेंने डाल दी है। इनको भी में मिक्स कर लूगे। ग् comprehensive giddy Yo Yo, U sedhat और भी आज पर शब्जी को in,… सब्जी how पख जाएगी कर दिया है और अब बचों की स्कूल खूल रहे हैं तो उनको जल्दी भी उठना होता है और साधी सीजन चल रहा है तो बच्चे काफी राज तक जागती भी रहते हैं तो उनको भी काफी दिक्कत होती है सुरे सुरे तियार होने में फिर इसके आद मैरूतियां भी बनाती जा रही ही जाए हैं और वेस गॉनने के प्र्ऊंव और ज़ाने के बात रहते हैं तो आज में पर आझने की चले बहुत था ता कि प्रियों प्रकार कसे धिशुद सब्धू अखियर जंतंविए सब्सक्राइब करना है कि मैंने पर तक दम जचाइब अचिह करोएं तो इनको में साफ कर लूगी तो जी जो काम है ये तो हर घर में होता है और करना ही परता है तो इनको में साफ करती जा रही थी गेम साफ हो गए थी और फिर दोज के बाद मैं जाड़ों भी लगा लूंगी थी यहां पर यहां पर यहां साफ किया थे इस वज़े से यहां पर थोड़ा सा गंडा भी हो गया था तो इसको मैंने साफ कर लिया था और यहां पर पोछा रह गया था तो यहां पर मैंने पोछा भी लगा दिया था क्योंकि यहां साफ किया और बरतन बहुत सारे खटे हो गए थे क्योंकि अभी कापी सारे काम रहते हैं क्योंकि अभी घर पर ही शादी हुई थी तो इस वज़े से महमानों का भी आना जाना लगातार लगा रहता है पूरा दिन इसमे dispony रहती हुँ और बीच बीच में 주록 मार्केट में जाना होता है पता नहीं होता अचानक से इस तरहे से बीच बीच में मेकाम होते हैं उनको भी समयлов निकल कर कर रहती हुई कि मैं झाला रहे थी उस वजह से जो साड़ में ही मैंनेज कर रही थी बरतन दो जायते फिर उसके बाद हजबन कुछ सामान भी लायते तो यह भी नहीं रखा हुआ था तो इसको भी मैंने रख दिया था और पर पार्ट भी आ गया था तो वस ले भी कुछ-कुछ चीज़े दिखा रहा था और कुछ देखता जा रहा था और रस्वन कुछ-कुछ चीज़े लाए तो उन्हीं को खा कर देख रहा था कि कैसी लग रही है तो बस फिर उसके बाद सारा सामन में अरेंजि कर भी जा रही हूं और किचन मैंने क्लीन कर लिया था बरतन भी सभी साफ हो गयते फिर सारा जो किचन का काम है तो यह खत्म हो गया था और जो महमान आते हैं तो उनके साथ भी थोरी देर तो बैटना यह पड़ता है तो बस इसी तरीके से जो में मेरा काम है तो मैनेज़ कर रही हूं और बीच में जो जो चीज़े में निकालती हूं तो उनको भी विवस्त रखती जाती हूं फिर मैं मिलती हूं सीधा साम को और हस्वेंट आ गय थी चाय वेके रम इने बना ली थी और चाय बनाने के बाद से सुरी दिर वैठी थी सब भी लोग और फिर जाना था शादी में कि मैं जाओंगी मामा की आहां और हजबन जाएंगी और फिस के स्टाप का जो कारी क्रम तक हुए उसमें जाएंगी फिर बस यही डिसाइड हो गया था और फिर उसके बाद में तियार होने लगे थी विवस्ती तियार होने लगे है और आज कल तो साधियां ही कुछ इतनी हो जाना ही होता है फिर बैस होरी ही दिर में तैयार हो जाओंगी और फिर तैयार होने के बाद हम फिर तैयार होने के बाद हम लग थोड़ी ही देर में निकल गए थे और बस यहां से मुझे छोड़ेंगे मामा के यहां जो शादी है उसमें और फिर वह निकल जाएंगे अपने जो स्टाफ के कारिक्रम है वहां पर और फिर वहां से आने के बाद फिर यहां पर शादी में भी आ जाएंगे। क्यूंकि लोकल में ही सारी कारीग्रम होते हैं तो बहुत ज्यादा दिकत नहीं होती बस थोआ-थोआ टाइम मैनेज करते रहें तो इस तरीके से जो कारीग्रम है तो वह भी मैनेज हो जाते हैं। हम लोक सभी निकल गए थे और वस थोड़ी ही दिर में हम लोक बहुत जाएंगी शादी में। और इसके बाद हम लोग पहुंच गयते हैं शादी में और सादी में पहुंच जही सभी लोग मिल गए और सभी भावी लोग बैठी ही हैं। कुछ मामी हैं, कुछ मौसी हैं, कुछ मामा की बेटी थे तरह इसी तरीके से हम लोग सभी मिल रहे थे और थोड़ी देल हम लोग बैठें लिए और हम लोग उने खाना खाया। और वस खाना खाना के बाद हम लोग जल्दी ही निकल गए थे क्योंकि 12.30 बज़े करी रात को हो गए थे 12 अभी तक नहीं आई थे इसलिए हम लोग जल्दी ही निकल आई थे और फ्रेंड्स आज का वीडियो आपको कैसा लगा आज का वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक शियर और सब्सक्राइब करना ना भूले चैनल पर नए हूँ तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना मिलते हैं नेक्स्ट ब्लोग में तब तक के लिए बाई थेंक यू फॉर वाचिंग